गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों। बच्चों, स्वागत है आपका अपने channel S R S learning में। ये आपकी आज की कक्षा फोर की, कक्षा फोर के बच्चों के लिए आपकी आज की कार्यपत्रक है, हिंदी है, ठीक है ना? और जिसकी क्रम संख्या है हमारी नाइन्टी वन इक्यानवे और जिसकी डेट है 19 अक्टूबर 2020। और बच्चों, ये पाठ्य पुस्तक हमारी रिमझिम चल रही है, जिसमें हमारा जो पाठ है वो क्या चल रहा है, मन के भोले बादल। आपको यहाँ पे अपना नाम और यहाँ पे आपको अपनी शिक्षक या शिक्षिका का नाम लिखना है। तो हम आज क्या है, अपनी जो Worksheet में क्या है, हमें आज संज्ञा शब्द के बारे में हम पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? संज्ञा। तो बच्चों, आज हम शुरू करते हैं अपनी Worksheet क्या है। नमस्कार बच्चों, आप कैसे हैं? आज हम मन के भोले बादल कविता के बारे में बात करेंगे। कौन सी कविता के बारे में बात करेंगे आज हम? मन के भोले बादल। प्यारे बच्चों, आपने कविता में बहुत ऐसे शब्द पढ़े हैं जो हमें कोई ना कोई नाम बताता है हमने, ठीक है ना, कोई ना कोई नाम बताता है, जैसे जोकर, हाथी, पंख, बाल, ओ, बाल, तोंद, कुबड़ आदि। नाम वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं। क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। बच्चे, जो आपका ये जो डेफिनेशन है, इसको आपको अपनी बुक कॉपी में लिखना है। क्या है? संज्ञा लिख के ऊपर लिखना है। किसी व्यक्ति, जीव, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को हम क्या बोलते हैं? संज्ञा। क्या बोलते हैं? संज्ञा। ठीक है, तो अब क्या है, प्रश्न नंबर हम फर्स्ट पढ़ेंगे, पहला पढ़ेंगे। क्या कविता की इन पंक्तियों को पढ़ें। हमें जो कविता दे रखी है हमें इसको पढ़ना है, ठीक है ना। इनमें आए कुछ संज्ञा शब्दों के चित्र बनाए हुए हैं, जैसे ये आपके चित्र बनाए हुए हैं, ठीक है। इन्हें पहचान कर इनके नाम सामने देकर खाली स्थान पर हमें इनको पहचानना है और हमें इनका क्या है, नाम लिखना है। चलो हम पढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं, शुरू करते हैं अपनी Worksheet का पहला क्वेश्चन क्या है? छप्पर छप्पर वाले बालों वाले, क्या छप्पर छप्पर बालों वाले। पहले हम कविता पढ़ेंगे फिर हम इसके आंसर लिखेंगे, ठीक है ना। क्या है? छप्पर छप्पर बालों वाले, गुब्बारों से गालों वाले, कुछ जोकर से तोंद फुलाए, कुछ जोकर से तोंद फुलाए, कुछ हाथी से सूंड उठाए, कुछ ऊँटों से कुबड़ वाले, कुछ परियों से पंख लगाए। ये क्या है, हमने अपनी पढ़ ली है कविता। अब हमें जो इनके ये जो हमें दे रखे हैं इनको हमें क्या है, ये क्या है, ऊँट। क्या है? ऊँट। हम ये क्या लिख देंगे? ऊँट। हमने यहाँ पे ऊँट लिख दिया। ये क्या है? हाथी। क्या है? हाथी। इसको आप इंग्लिश में बोलते हैं एलिफेंट। ये है परी। क्या है जो आपकी आप, आपकी कार्टून्स में भी आती है, क्या है? परी। ये क्या है? गुब्बारा। क्या है? गुब्बारा। गुब्बारा। ये क्या है? जोकर। जोकर क्या है? जोकर, जो आपको हंसाता है, जोकर। तो बच्चे यहाँ से आप देख के लिख लेना, ठीक है।
तो ये होगा क्या आएगा यहाँ पे? ऊँट। यहाँ पे क्या आएगा? ऊँट, हाथी, परी, गुब्बारा और जोकर। यहाँ से आप लिख लेना, ठीक है। अब नेक्स्ट शब्द क्या है हमारा? नेक्स्ट हमारा अगला प्रश्न क्या है हमारा? निम्नलिखित शब्दों में से संख्या शब्द चुनकर उन पर गोला लगाए। अब हमें जो संख्या शब्द है, संज्ञा शब्द है, उस पर हमें गोला लगाना है। और संज्ञा की डेफिनेशन हमने क्या पढ़ी थी? परिभाषा क्या? किसी व्यक्ति, जीव, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को हम क्या बोलते हैं? संज्ञा। अब हम यहाँ पे निशान लगाएंगे। आलू, आलू क्या है? किसी का नाम है आलू। ताजमहल, ताजमहल। खेलना, खेलना हमारी नहीं है, खेलना हमारी क्रिया होती है। टोपी किसी का नाम है, सुनीता नाम है, पपीता नाम है। नाचना नहीं है, नाचना क्योंकि एक क्रिया है, ठीक है ना। ये एक, अब जब आगे पढ़ेंगे आप उसमें आएंगे, ये दोनों क्रिया आएंगी जो हमने गोले लगाए हैं, ये सब क्या है? हमारी संज्ञा है। यहाँ से आप देख के लिख लेना अपना प्रश्न का उत्तर। नेक्स्ट क्या है? प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न दो में आए संज्ञा शब्दों को वर्णमाला के क्रम के अनुसार नीचे दी गई तालिका में लिखिए। अब हमें क्या है, वर्णमाला में जो पहले आता है उसको पहले लिखना है और जो बाद में आता है उसको बाद में लिखना है। अब हमें लिखेंगे पहले आलू, आलू के बाद कौन सा वर्ड आता है? खेलना। हमने वर्ड में उसमें वर्णमाला में देखें क्या आएगा? खेलना। मैं आपके ना ऐसे निशान लगा देती हूँ वन टू थ्री, आप वहाँ से देख, देख, पहले आ गया आलू, आलू कितने वर्ड पे आया? एक पे, एक पोजीशन पे आ गया। फिर क्या आएगा हमारा? खेलना, ये दो पे लिखना आप। फिर क्या आएगा हमारा? टोपी, ये तीन पे आएगा। फिर हमारा क्या आएगा? ताजमहल, चार पे। फिर हमारा आएगा नाचना, ये पाँच पे। फिर हम आएगा पपीता, ये छः पे और ये सात पे। यहाँ से देखकर आप अपने इसको लिख लेना, ठीक है। तो बच्चों ये आपकी आज की Worksheet थी। तो बच्चों ये हमारी छोटी सी आज की Worksheet थी। और बच्चों ये हमें हमेशा याद रखना है कि अपने हाथों को हमें नियमित नियमित रूप से साबुन और पानी से हमें धोना है, क्योंकि हमारा कोविड चल रहा है और हम कब बाहर जाएं तो हम जो है मास्क का और सोशल डिस्टेंसिंग का हमेशा हम ध्यान रखें। तो बच्चों हमारी आज की Worksheet इतनी ही, आगे की Worksheet में हम आगे मिलेंगे। और आपसे एक दोबारा से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको जाके अभी सब्सक्राइब कीजिएगा, करके आइएगा। मिलते हैं बच्चों आगे की Worksheet के साथ। बाय बच्चों।